Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET December 2023 examination से रिलेटेड एक ऑफिशियल पब्लिक नोटिस अभी जारी किया गया है, जिसमें दिसंबर में होने वाले एग्जामिनेशन के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स की डेट्स एनटीए ने बढ़ा दी है। सो ये स्टूडेंट्स, पहले आपको पता था कि 28 अक्टूबर तक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स भरे जाने थे, लेकिन अभी ये डेट बढ़ा दी गई है। सो क्या है इस पब्लिक नोटिस में इंफॉर्मेशन, उसको हम डिटेल में अभी डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले आप देख सकते हो हम आ चुके हैं NTA UGC NET की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर ये लिंक अभी एक्टिवेट हो चुका है, extension of last date for submission of online application form for December 2023। So इस नोटिस पर क्लिक करते ही आप लोग आगे इसको पढ़ोगे डिटेल में, काफ़ी सारी बातें यहाँ पर कही हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इस कम समय में एग्जाम को qualify करने के लिए आप सभी को Paper 1 पर मेजर फोकस रखना है। ये सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन पेपर होता है, कंपलसरी पेपर होता है, जिसमें कि मैक्सिमम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के पैटर्न को ही फॉलो किया जाता है। सो, इसको एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट क्वेश्चंस के पैटर्न के हिसाब से तैयार करना बहुत ज़रूरी है। सो, इसके प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें डेली लाइव लेक्चर्स के साथ आपका एग्जाम से पहले पूरा सिलेबस कवर करवाने की हम श्योरिटी देते हैं। फुल सिलेबस नोट्स अवेलेबल हैं, जिसको आसानी से डाउनलोड करके भी पढ़ा जा सकता है। 60 प्लस Mock Test है एंड 2000 प्लस MCQ question bank है। इस क्वेश्चन बैंक में स्टूडेंट्स आपको मैं देती हूँ previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, वो भी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। इसमें से as it is questions exam में आते हैं एंड यहाँ से आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, कैसे पैटर्न को रिपीट किया जाता है। ओके, एंड फाइनल रिवीजन में ज़रूर आपको ये क्वेश्चंस हेल्प करेंगे एंड इसमें एक्सप्लेनेशन जो शेयर की गई है ये तब के आपको हेल्प करेगी ताकि रिवीजन में भी अगर आपके लिए कोई नया कॉन्सेप्ट आ जाता है तो एक्सप्लेनेशन सामने होगी, आप अच्छे से उसको कवर कर सकते हो। सो गिवन नंबर्स पर जल्दी से कांटेक्ट करके इसको ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 3600 रुपीज़। 20% ऑफ अभी लिमिटेड ऑफर चल रहा है, जल्दी से इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट कीजिए या फिर फ्री वीडियोस के लिए एक Global Online ऐप है, इसको प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर लीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। आप यहाँ पर कोर्स के ओवरव्यू को अच्छे से देखिए। एक बार कोर्स की फीस सिर्फ एक ही बार देनी है और लगातार 2 साल तक आप इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हो। Then content पर क्लिक करोगे सो यहाँ पर फ्री डेमो वीडियोस अवेलेबल हैं, यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहाँ पर आपको थ्योरी लेक्चर्स, MCQ Lectures और टेस्ट मिल जाएंगे जो कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में बनाए गए हैं एंड 100% इसमें से एज इट इज क्वेश्चंस आते हैं। सो इस कोर्स की सबसे खास बात यह है कि वीकली यहाँ पर हम आपके पहले थियोरी कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाते हैं एंड वीकेंड्स पर आपके लिए उसी टॉपिक पर mock test and previous year questions की सीरीज लेकर आते हैं, ताकि आपको क्लियर आइडिया हो जाए कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं एंड कितनी और कैसी अभी तक आप सबकी तैयारी चल रही है। तो इन सब चीज़ों पर आपने ध्यान देना है। सो, इसी के साथ हम आ चुके हैं नोटिस की ओर। सो, आप देख सकते हो 27 अक्टूबर को अभी ये नोटिस जारी किया गया है, जिसमें कि पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स की डेट 28 अक्टूबर थी शाम को 5 बजे तक, एंड नई यहाँ पे एक्सटेंडेड डेट जो है वो 31 अक्टूबर रात को 12 बजे तक है। एग्जामिनेशन की फीस के लिए भी यहाँ पर एक्स्ट्रा टाइम नहीं दिया है। ओके, पहले ऐसा था कि 28 तारीख तक फॉर्म भरे जाने थे और 29 तारीख तक क्या था, इसकी फीस की डेट्स थी। ठीक है, अभी दोनों चीजें 31 तक हो चुकी हैं। फिर भी मेरा यही फाइनल आप लोगों के लिए नोटिस है, शेयर करना चाहती हूँ कि अभी भी आप लोग बिल्कुल लास्ट डेट के भरोसे मत बैठिएगा, जितनी जल्दी हो सके अभी भी फॉर्म भर लीजिए। 27 तारीख तो ऑलरेडी हो ही चुकी है। एंड uh, कोई चीज़ अगर करेक्ट करनी है आपको, ऑलरेडी फॉर्म भर चुके हो, आपको लगता है कि ये चीज़ गलत हो गई है, फॉर्म चेंज करना चाहते हो, तो उसके लिए पहले 30 और 31 अक्टूबर का समय था, अभी 1 से लेकर के 3 नवंबर तक का टाइम दिया गया है। अब यहाँ पर अगर आपको भी कंफ्यूजन हो रहा है कि कौन-कौन सी चीज़ें हम चेंज कर सकते हैं, जैसे कई स्टूडेंट्स मुझे पूछ रहे थे कि क्या हम एग्जामिनेशन सेंटर को चेंज कर सकते हैं, क्या हम अपना सब्जेक्ट चेंज कर सकते हैं, तो कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं जो कि करेक्शन विंडो हमें अलाउ करता है, वो सब चीज़ें अगर आप जानना चाहते हो तो उसकी लिस्ट मैं शेयर कर दूंगी। बस मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा जो भी आपके माइंड में इससे रिलेटेड सवाल होंगे। ओके, सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इस कोर्स की ही पूरी जानकारी ले सकते हो। एंड एग्जाम या फॉर्म या फिर पेमेंट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। So thank you so much for watching this video and students I wish you all the very best.